किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे Gehun mein Kharpatwar Niyantran पर कि खरपतवार कैसे नष्ट करें और कौन सी दवा डालें। तो चलिए अब शुरू करते हैं।
किसान भाइयों, आज मैं गेहूं की फसल में खरपतवार नियंत्रण पर पूरी जानकारी दूंगा। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और यदि चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको खेती किसानी से जुड़ी सही व सटीक जानकारी मिलती रहेंगी। तो आइए बात करते हैं गेहूं में कौन सी दवा का प्रयोग करना है और कितनी मात्रा में करना है। यदि आपके खेत में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार हैं, जैसे कि जंगली पालक, बथुआ या कटीली घास जो कांटेदार होती है, तथा मकोय आदि जैसे चौड़ी पत्ते वाले खरपतवार हैं, तो आपको इसमें टू फोर डी का प्रयोग करना है। टू फोर डी पाउडर में भी आता है तथा लिक्विड में भी आता है, तो आप अपनी सुविधा अनुसार कोई भी प्रयोग कर सकते हैं। एक एकड़ खेत के लिए टू फोर डी का 500 ग्राम का पैकेट आता है। आप अपने नज़दीकी दुकानदार से किसी अच्छे कंपनी का टी फोर डी ले सकते हैं। एक एकड़ खेत में प्रयोग करने के लिए इसको 160 लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए, जिससे चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार पूरी तरीके से नष्ट हो जाएंगे। तो ये थी चौड़ी पत्ती से जुड़ी खरपतवारों की जानकारियाँ। अब बात करते हैं सकरी पत्ते वाले खरपतवारों की। सकरी पत्ती में मुख्यतः जंगली जई, गिल्ली डंडा, जिसे कहीं-कहीं गेहूं के मामा के नाम से भी जाना जाता है, तथा अन्य खरपतवार आते हैं। सकरी पत्ती वाले खरपतवारों के लिए आपको क्लोडिनाफॉप प्रोपाजाइल का प्रयोग किया जाता है। ये कई कंपनियों के अलग-अलग आते हैं, कई नाम से अलग-अलग। हमने अपने खेतों में ये दबंग नाम से ये कंपनी थी, उसका प्रयोग किया है। आप किसी भी कंपनी का प्रयोग कर सकते हैं, जो भी आपके यहाँ हो, आसानी से उपलब्ध हो। अब बात करते हैं कि इसका प्रयोग कैसे करना है तथा कितनी मात्रा में इसको डालना है। यदि आपके खेतों में चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार तथा सकरी पत्ती वाले खरपतवार दोनों हैं, तो आपको टू फोर डी और क्लोडिनाफॉप प्रोपाजाइल दोनों को मिक्स करके प्रयोग करना है। तो अब बात करते हैं कि इसको कितनी मात्रा में प्रयोग करें। क्लोडिनाफॉप प्रोपाजाइल का जो एक एकड़ का पैकेट होता है वो 160 ग्राम का आता है। तो यदि आपके खेतों में चौड़ी पत्ते वाले खरपतवार भी हैं तो इसमें 250 ग्राम टू फोर डी का भी साथ में प्रयोग करना है। दोनों को आपस में मिलाकर 160 लीटर पानी में घोल लें, ये लगभग 16 टंकी हो जाएगा तथा अपने एक एकड़ खेत में छिड़काव कर दें। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। अभी हम आपको दिखाएंगे अपने वीडियो में दो दिन बाद, दवा डालने के दो दिन बाद किस तरीके से खरपतवार नष्ट हुए हैं। तो ये आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में किस तरीके से खरपतवार नष्ट हुए हैं।
जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।